हरिओम, आप लोगों का maya graphics में फिर से स्वागत करते हुए आज मैं आप लोगों को Coreldraw में envelope tool से एक क्रिएटिव Design कैसे बना सकते हैं उसके बारे में बता रहा हूँ। तो अभी क्या है, पहले एक इमेज इंपोर्ट कर लेता हूँ। एम्प्टी स्पेस पे आपको क्या करना है, माउस को राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करके इंपोर्ट बोलता हूँ। इंपोर्ट बोलने के बाद अभी देखो एक इमेज है, इसको डबल क्लिक करता हूँ तो देखो अभी ऐसा आ गया। अभी सिर्फ क्लिक करता हूँ तो जो साइज़ है वही उसी साइज़ से इंपोर्ट हो जाता है। तो अभी इसमें क्या है, एक बैकग्राउंड है। तो देखो अभी ये बॉटल के साथ इधर बैकग्राउंड है। एक ऐसे बॉक्स लेके आपको दिखाता हूँ मैं। अभी देखो एक बॉक्स लिया मैंने, इसको अभी एक कलर देता हूँ। अभी ये क्या है, ऊपर है, तो इसको पेज डाउन करता हूँ। शिफ्ट को होल्ड करते हुए आपको शिफ्ट पेज डाउन करना है। तो देखो अभी ऐसे पेज डाउन हो गया, यानी ये बॉटल के साथ क्या है, इधर एक बैकग्राउंड है। ओके, मुझे इस बैकग्राउंड को अभी रिमूव करना है। और एक क्या है, इमेज भी क्या है, ये पिक्सल में है, यानी इमेज क्या है, बिटमैप में है। ओके, ये आपको दिख रहा है। सो अभी इसको मैं क्या करता हूँ, इसको वेक्टर भी करना है और जो बैकग्राउंड है उस बैकग्राउंड को भी रिमूव करना है। तो इसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ, अभी इसको सिलेक्ट रखते हुए आपको क्या करना है, बिटमैप में आना है। बिटमैप में आके आउटलाइन ट्रेस करके है, आउटलाइन ट्रेस में आना है। आउटलाइन ट्रेस में आने के बाद आपको क्या है, क्लिप आर्ट करके आता है, इधर क्लिक करता हूँ। सो यानी क्या होता है, ये ऑब्जेक्ट क्या है कि एक क्लिप आर्ट बन जाता है। अभी क्या है, इधर डिटेल्स है, स्मूथनिंग है। सो अभी जो डिफ़ॉल्ट में ये ले रहा है उतना ही रख रहा हूँ मैं। सो अभी इसको क्या है, ओके बोल देता हूँ, यानी थोड़ा स्मूथ हुआ रहता है, यानी पिक्सल में जो था वो अभी वेक्टर में हो जाएगा। तो अभी इसको ओके बोलता हूँ। तो देखो अभी ये वेक्टर में आ गया। और इसका जो ओरिजिनल है, इधर ओरिजिनल भी है, इसको मैं अभी अभी के लिए क्या है, इसको डिलीट कर देता हूँ। अभी ये जो है इसको अनग्रुप करता हूँ। अनग्रुप करने से अलग-अलग हो जाता है। कंट्रोल you बोलता हूँ, कंट्रोल you बोलने से अनग्रुप हो गया। इसको क्या है, ऐसे डिलीट कर देता हूँ। सो अभी देखो ये डिलीट हो गया। तो अभी इसको आपको क्या करना है, अभी देखो इसको थोड़ा ऐसे जूम कर लेता हूँ इधर। तो देखो अभी ये दोनों जगह पे थोड़ा अलग-अलग शेप बना हुआ है। ओके, अभी हमको क्या चाहिए, दोनों तरफ सेम शेप चाहिए। तो उसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ, अभी ये जो बैकग्राउंड है, अभी बैकग्राउंड तो रिमूव हो गया। सो इस इसको क्या है, जो रेड बैकग्राउंड हमने लिया था इसको डिलीट कर देता हूँ। अभी क्या है, फ्री हैंड टूल लेता हूँ। फ्री हैंड टूल लेना है, लेने के बाद इधर क्लिक करके आप क्या है, कंट्रोल के साथ होल्ड करते हुए इधर क्लिक करता हूँ। क्लिक करके इन दोनों को सेलेक्ट करो वापस, सेलेक्ट करके ई एंड सी बोलो। ई एंड सी बोलने से क्या होता है, टोटल सेंटर में आ गया। अभी इसको क्या है, बैक माइनस फ्रंट करता हूँ। बैक फ्रंट माइनस फ्रंट करने से क्या हो गया है, बॉटल में से आधा ऐसे कट हुआ है। तो इसको कंट्रोल के बोलता हूँ। कंट्रोल के बोलने से क्या होता है, ब्रेक होता है। ब्रेक होने के बाद इसको क्या है, ऐसे मूवमेंट कर सकते हैं आप, यानी हाफ कट हुआ है, इसको डिलीट कर देता हूँ।
अभी इसको क्या है, ये जो लेफ्ट साइड का जो पॉइंट है, इस पॉइंट को क्या है, कंट्रोल को होल्ड करते हुए ऐसे लेता हूँ। जैसे ही इधर फ्लिप होता है, माउस को राइट क्लिक करके लेफ्ट क्लिक छोड़ देना है आपको, यानी ये कॉपी बन गया। अभी अभी इन दोनों को सिलेक्ट करता हूँ। सिलेक्ट करके आपको क्या करना है, वेल्ड करना है। वेल्ड करने से क्या हो गया, अभी सिंगल हो गया ये। अभी देखो आप F2 press करेंगे तो क्या है, क्या होता है, जूम टूल आ जाता है। तो अभी इसको क्या है, ऐसे जूम करके आपको दिखाता हूँ। देखो अभी दोनों तरफ सेम है। तो अभी F3 करने से क्या होता है, जूम आउट होता है। तो जूम आउट किया मैंने। अभी क्या है, मुझे इधर कुछ स्ट्रिप्स में इसको कट करना है। तो इसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ, एक फ्री हैंड टूल लेता हूँ, लेके इधर क्लिक करके ऐसे ड्रैग करता हूँ। ड्रैग करके एक बार इसको आप क्या करो, बॉटल के साथ सिलेक्ट करो, दोनों को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करके सी बोलता हूँ। सी बोलने से क्या हो गया, विड्थ में सेंटर हो गया। अभी इधर जो कर्व बना है उस उसके साथ साथ और एक एक लाइन लेता हूँ। कंट्रोल को होल्ड करते हुए ऐसे ड्रैग करो आप। जैसे इधर थोड़ा शेप बना है, इसको राइट क्लिक कर लेता हूँ तो इधर कॉपी आ गया। ओके, ये आपको समझ में आ रहा है। सो अभी क्या चाहिए, और एक एक लाइन चाहिए मुझे, तो इन दोनों के बीच में चाहिए, इन दोनों के सेंटर में एक लाइन चाहिए। तो और एक एक ऐसे आप कंट्रोल को होल्ड करते हुए ऐसे राइट क्लिक कर लो। अभी मैं क्या करता हूँ, ये जो पहला लाइन है और जो थर्ड लाइन है, इन दोनों को सिलेक्ट करके आपको कंट्रोल जी बोलना है। तो अभी ये ग्रुप हो गया। अभी इस लाइन को सिलेक्ट करके शिफ्ट के साथ इस लाइन को सिलेक्ट करके ई बोलता हूँ, तो हाइट में सेंटर आ गया। इतना होने के बाद इस लाइन को क्या है, अनग्रुप कर देता हूँ। कंट्रोल you बोलने से क्या हो गया, अनग्रुप हो गया। अभी क्या है, और एक एक लाइन इस तरफ आपको डुप्लीकेट करना है। कंट्रोल को होल्ड करते हुए इसे लाता हूँ। जैसे इधर थोड़ा शेप इधर चेंज हुआ है, उधर आके माउस राइट क्लिक किया मैंने, तो और एक एक लाइन आ गया। तो अभी आपको क्या करना है, और थोड़ा ऐसे नीचे लेता हूँ ऐसे। सो अभी आपको क्या करना है, इधर और एक एक लाइन लेना है। सो कंट्रोल को होल्ड करते हुए ऐसे ड्रैग करता हूँ, राइट क्लिक करता हूँ। शिफ्ट को होल्ड करते हुए इस बॉटल को सिलेक्ट करो, सिलेक्ट करके बी बोलता हूँ। बी बोलने से क्या हो गया, बॉटम में आ गया। अभी क्या है, इन दोनों लाइन को क्या है, ऐसे ग्रुप कर लेता हूँ। कंट्रोल जी किया मैंने, ग्रुप किया, और एक एक लाइन ऊपर से ऐसे लेता हूँ। कंट्रोल को होल्ड करते हुए ले रहा हूँ तो स्ट्रेट में आता है। तो अभी ये लाइन सिलेक्टेड है, शिफ्ट के साथ इसको सिलेक्ट करो आप, सिलेक्ट करके ई बोलता हूँ। तो देखो अभी दोनों लाइन के बीच में ये आ गया। अभी इस इसको सिलेक्ट करते हुए अनग्रुप बोलता हूँ। कंट्रोल you बोलने से क्या है, अनग्रुप हो जाता है। ये आपको समझ में आ गया। अभी जो बॉटम लाइन है, इस लाइन को क्या है, इसे डिलीट कर देता हूँ। ओके, थोड़ा जूम आउट कर लेता हूँ। एफ थ्री करने से जूम आउट होता है, एफ टू, एफ टू करने से एक बार जूम टूल आता है, इसे क्लिक करके आप ड्रैग कर सकते हैं। ये आपको समझ में आ रहा है। अभी इन सब लाइंस को सिलेक्ट करता हूँ, सिर्फ लाइंस को सिलेक्ट करता हूँ। सिलेक्ट करके उसका जो थिकनेस है, इधर पेन में आता हूँ, पेन में आके एक टेन पॉइंट बोल देता हूँ, यानी इसका थोड़ा थिकनेस किया मैंने, यानी इसी स्ट्रिप के साइज से मुझे इस बॉटल को कट करना है। अभी क्या है, इतना लाइंस लेने के बाद अभी इस पोर्शन को थोड़ा जूम कर लेता हूँ, एफ टू प्रेस करके ऐसे लेता हूँ। तो क्या हुआ, थोड़ा जूम हो गया। अभी ये जो लाइन है, ऊपर का जो लाइन है, इसको थोड़ा ऐसे नीचे लेता हूँ।
इतना नीचे लिया मैंने। सो इतना लेने के बाद अभी क्या है, फिर से F3 किया मैंने, यानी अभी जूम आउट हो गया। अभी क्या है, इन सब लाइंस को ऐसे सेलेक्ट करके लाइंस को क्या करना है, कन्वर्ट आउटलाइन टू ऑब्जेक्ट करना है। तो उसके लिए क्या है, अरेंज में आता हूँ, अरेंज में आके कन्वर्ट आउटलाइन टू ऑब्जेक्ट बोलना है। तो क्या होता है, जो भी लाइन है वो क्या हो गया, अभी ऑब्जेक्ट हो गया। जैसे एक नॉर्मल बॉक्स वगैरह आप लेते हो वैसा हो गया। अभी इसको बैक माइनस फ्रंट करना है। इससे पहले अभी मैं क्या करता हूँ, इस बॉटल को एक कॉपी कर लेता हूँ, इधर एक कॉपी रखता हूँ। अभी इन सबको आप सिलेक्ट करो, सिलेक्ट करके आपको क्या करना है, बैक माइनस फ्रंट करना है। इधर क्या है, बैक माइनस फ्रंट है, इसको क्लिक करता हूँ तो देखो अभी ऐसे कट होके गया। अभी अभी मुझे क्या करना है इसमें, अभी देखो ये सब सिंगल ऑब्जेक्ट है। सो इसको अभी मैं क्या करता हूँ, कंट्रोल के बोलता हूँ। कंट्रोल के बोलने से क्या हो गया, ब्रेक हो गया, सब अलग अलग हो गए अभी। तो इसको अभी मैं क्या करता हूँ, कुछ मैटर टाइप कर लेता हूँ। अभी टेक्स्ट टूल लेता हूँ, लेके इधर क्लिक करना है। क्लिक करके कैप्स लॉक रखते हुए टाइप कर रहा हूँ, the only place for graphic design. Okay, अभी इसको क्या है, कुछ फॉन्ट चेंज कर लेता हूँ। अभी क्या है, थोड़ा जो बोल्ड फॉन्ट रहता है उस फॉन्ट को आपको लेना है। अभी इस फॉन्ट को ले लिया मैंने। सो आपको जितना फॉन्ट साइज़ बड़ा करना है वैसे आप ऐसे कॉर्नर से भी ड्रैग कर सकते हैं। अभी क्या है, सब मिलके सिंगल क्लिक में है अभी। इसको क्या है, कंट्रोल के बोलता हूँ। कंट्रोल के बोलने से क्या हो गया, एक एक लाइन अलग अलग हो गया। अभी ये क्या हुआ है, ब्रेक हुआ है। ओके, ये आपको समझ में आ रहा है। इसको ब्रेक करने के बाद अभी इन सबको ऐसे सेलेक्ट करता हूँ। सेलेक्ट करके आपको क्या करना है, ब्लैक में माउस राइट क्लिक करता हूँ, यानी लाइन आ रहा है। अभी फिल रिमूव करता हूँ, क्रॉस मार्क को आप लेफ्ट क्लिक करेंगे तो क्या होता है, फिल रिमूव हो गया। ओके, ये आपको समझ में आ रहा है। अभी इसको सेलेक्ट करता हूँ, द को सेलेक्ट किया मैंने। सेलेक्ट करने के बाद एफेक्ट्स में आता हूँ। एफेक्ट्स में आके आपको क्या करना है, envelope tool में आना है। envelope tool में आने के बाद अभी क्या करता हूँ, ये जो आई ड्रॉपर है, आई ड्रॉपर को क्लिक करके इधर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने से क्या होता है, सेम शेप इधर आ जाता है। अभी देखो इधर आपको शेप दिखा रहा है, तो अभी इसको सिर्फ अप्लाई करता हूँ तो देखो अभी ऐसे अप्लाई हो गया। ओके, ये आपको समझ में आ रहा है। अभी इसको क्या करता हूँ, ये सिलेक्टेड है, शिफ्ट को होल्ड करते हुए इसको सिलेक्ट करके ई एंड सी बोलता हूँ तो देखो भी ऐसे सेंटर में आ गया। ओके, उसी तरह क्या है, इसको भी सिलेक्ट करता हूँ। सिलेक्ट करके आई ड्रॉपर से इधर क्लिक करना है, क्लिक करके अप्लाई करता हूँ। ओके, एक एक करके आप कर लेना सब। सो इसको क्या आई ड्रॉपर से सेकंड थर्ड वन लेता हूँ। अभी इसको भी अप्लाई किया मैंने। अभी इसको सिलेक्ट करता हूँ, फोर्थ वन लेता हूँ। आई ड्रॉपर से इधर क्लिक करना है, क्लिक करके अप्लाई करना है, फोर्थ वन हो गया। अभी इसी तरह क्या है, इसको सिलेक्ट करता हूँ, सिलेक्ट करके आई ड्रॉपर लेता हूँ। अभी ये लेता हूँ, सो इसको क्लिक करके इसको अप्लाई बोलता हूँ तो देखो अभी ये आ गया। अभी लास्ट वन क्या है, इसको सिलेक्ट करता हूँ, Design सेलेक्ट किया मैंने, सेलेक्ट करके इसको आई ड्रॉपर से इधर क्लिक करता हूँ, क्लिक करके अप्लाई बोलता हूँ तो देखो अभी ऐसा अप्लाई हो गया। अभी इसको सिलेक्ट रखते हुए इसको सिलेक्ट करता हूँ, सिलेक्ट करके ई एंड सी बोलना है तो देखो अभी ऐसे सेंटर में आ गया। इसी तरह क्या इसको लेता हूँ, ठीक से आपको अरेंज करना है तो देखो अभी इसको लेता हूँ, अभी ये आपको समझ में आ रहा है। ई एंड सी बोलने से क्या है, शिफ्ट के साथ दोनों को सिलेक्ट करना है, ई एंड सी प्रेस करना है तो सेंटर में आ जाता है। अभी इसको भी ऐसे लेता हूँ, लेके इसको क्या है ई एंड सी बोल दो आप, तो देखो भी ऐसे सेंटर में आ गया। अभी इसको थोड़ा जूम कर लेता हूँ, इस पो, ये पोर्शन थोड़ा बाहर है तो अभी इसको क्या है थोड़ा लेफ्ट में लेता हूँ थोड़ा। सो अभी देखो ये अभी इतना होने के बाद अभी जो भी ये बाहर का बॉक्स है इसको अभी डिलीट कर देता हूँ। एफ थ्री प्रेस करो आप, एफ थ्री प्रेस करने से क्या होता है, जूम आउट होता है। सो अभी इसको सिलेक्ट करके डिलीट करता हूँ तो देखो अभी ये डिलीट हो गया। सो अभी क्या है इसको और थोड़ा जूम आउट कर लो आप। सो इसको भी क्या है ऐसे डिलीट कर दो, जो भी आउटलाइन है उसको मैंने डिलीट कर दिया। तो देखो अभी ऐसे बॉटल जैसा अभी ये टेक्स्ट क्या है आपको बॉटल जैसा ऐसा लग रहा है। ओके, अभी इस ये जो आउटलाइन है इसको भी डिलीट कर देता हूँ। ओके, ये आपको समझ में आ रहा है। अभी इन सबको सेलेक्ट करके और एक एक ऐसे कॉपी करता हूँ। कॉपी करके इसको क्या है एक दूसरा कलर भी आप दे सकते हैं, अलग-अलग कलर दे के भी आप यूज़ कर सकते हैं। ओके, ये आपको समझ में आ गया। अभी इसको क्या है ऐसे कंट्रोल जी बोलता हूँ। कंट्रोल जी बोलने से क्या हो गया, ग्रुप हो गया। इसको भी कंट्रोल जी किया मैंने। सो अभी इसको क्या है ऐसे साइड में रखता हूँ। अभी नेक्स्ट और एक, एक आपको बताऊँगा। सो ये जो बॉटल है इस बॉटल को क्या है ऐसे और एक एक आप डुप्लीकेट कर लो इधर करके। अभी मैं क्या करता हूँ, जो इसका फिल है इसको रिमूव कर देता हूँ। फिल को रिमूव किया मैंने, रिमूव करने के बाद माउस राइट क्लिक करना है तो देखो अभी आउटलाइन आ गया है इसमें, यानी एक आउटलाइन है अभी इसको। तो इसको अभी मैं क्या करता हूँ, ड्रॉप शेडो देता हूँ। इधर क्या है ड्रॉप शेडो टूल है, इसको लेके क्लिक करके इसे ड्रैग करता हूँ। जब भी आप लाइन को आप जब भी शेडो देते हो तो आपको एकदम से शेडो दिखता नहीं है। अभी देखो शेडो तो आया है इसको लेकिन दिख नहीं रहा है। सो आपको क्या करना है, इधर आके ये जो फेदरिंग डायरेक्शन करके है इधर आना है, आके आपको आउटसाइड बोलना है। जब भी आप आउटसाइड बोलते हो तभी आपको ये दिखता है। अभी थोड़ा डार्क हुआ है और इसका जो स्प्रे का जो ये है इसको थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ। एक ट्वेंटी दिया मैंने, स्प्रे थोड़ा ज़्यादा किया मैंने, और इसका जो डार्कनेस है इसको थोड़ा कम कर लेता हूँ, थोड़ा डेप्थ इसका कम किया मैंने। सो स्प्रे भी थोड़ा कम कर लेता हूँ। ओके, आपको जितना चाहिए उतना आप रख सकते हैं। जैसे ये आर्क जैसा दिखता है तो अभी मैं क्या करता हूँ इसको, ये जो ये है शेडो है, शेडो के ऊपर आपको क्या करना है, माउस राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करके ब्रेक करता हूँ। ब्रेक करने से क्या हो गया, ये शेडो सेपरेट हो गया अभी। ओके, ये आपको समझ में आ रहा है, शेडो सेपरेट हो गया। अभी शेडो को क्या है, माउस को राइट क्लिक से होल्ड करते हुए ऐसे ड्रैग करता हूँ। जैसे ही बॉटल के अंदर इधर आता हूँ तो देखो अभी कर्सर आपका चेंज हो रहा है।
जैसे ही कर्सर चेंज होता है तब आपको माउस का क्लिक छोड़ देना है। जो राइट क्लिक आपने होल्ड करके रखा था उसको छोड़ दिया मैंने। सो अभी इसको क्या है, पावर क्लिप इनसाइड बोलता हूँ, तो देखो अभी उसके अंदर पावर क्लिप हो गया। ओके, ये आपको समझ में आ रहा है। अभी इसको क्या है और एक एक ऐसे कॉपी करता हूँ। अभी इन दोनों को सिलेक्ट करके, इसको और इसको सिलेक्ट करके क्या करता हूँ, अभी ई एंड सी बोलता हूँ। तो देखो अभी ये थोड़ा क्या है, शेप थोड़ा आपको आर्क जैसा लग रहा है। ये आउटलाइन आपको नहीं चाहिए तो आपको क्या करना है, इसको सिलेक्ट रखते हुए माउस इधर क्रॉस मार्क में राइट क्लिक करना है। तो देखो अभी ये रिमूव हो गया। ये थोड़ा आपको 3D लुक दे रहा है, यानी राउंड लग रहा है आपको। ये आपको समझ में आ गया। इसी तरह क्या है, और भी आप नॉर्मल टेक्स्ट भी आप बॉटल जैसा ऐसा बना सकते हैं, तो वो भी दिखाऊंगा मैं आपको। अभी क्या है, इसको ऐसे राइट क्लिक किया और एक एक लिया मैंने। सो इसको अभी मैं क्या करता हूँ, फिल रिमूव करता हूँ। लेफ्ट क्लिक करने से क्या हो गया, क्रॉस मार्क में फिल रिमूव हो गया। अभी ब्लैक में आके माउस राइट क्लिक करता हूँ तो लाइन कलर ब्लैक हो गया। तो अभी क्या है, कुछ मैटर इधर टाइप कर लेता हूँ। सो अभी क्या है, इसको थोड़ा फॉन्ट क्या है थोड़ा बोल्ड कर लेता हूँ। अभी एक एरियल ब्लैक लिया मैंने, तो इसको थोड़ा बड़ा भी करता हूँ। करके अभी क्या है, इसको कंट्रोल ए बोलता हूँ। कंट्रोल ए बोलने से सिलेक्ट ऑल हो गया। इसको कॉपी करना है, कॉपी करके इधर एंटर देता हूँ, पेस्ट करता हूँ। फिर से एंटर देके ऐसे पेस्ट किया मैंने। पेस्ट करने के बाद फिर से कंट्रोल ए बोलता हूँ, कॉपी किया। कॉपी करने के बाद आपको क्या करना है, इधर एंटर देने के बाद पेस्ट करता हूँ। तो यानी थोड़ा मैटर थोड़ा ज़्यादा कर रहा हूँ मैं। सो इतना लेने के बाद अभी इसको क्या है, ऐसा ये सिलेक्टेड है, तो अभी इसको सिलेक्ट रखते हुए अभी क्या है, ये एनवलप ये हमने कहाँ से लिया था ये आपको पता है। अभी इफेक्ट में आके एनवलप करके है, इधर क्लिक करना है आपको, तो ये डॉकर आता है। अभी ये टेक्स्ट सिलेक्टेड है। सो अभी क्या है, इधर आई ड्रॉपर में आता हूँ, ये क्या है क्रिएट फ्रॉम करके है, इसको क्लिक करता हूँ। क्लिक करके इधर जैसे ही एरो मार्क आ रहा है तो बॉटल पे ऐसे क्लिक किया मैंने। क्लिक करने के बाद देखो अभी इधर ये शेप बता रहा है आपको। तो अभी इसको क्या है अप्लाई कर देता हूँ। अप्लाई करने से क्या हो गया, ऐसे बॉटल जैसा शेप आ गया उसमें। देखो अभी ऐसा लग रहा है आपको। इस तरह भी क्या है, आप अलग अलग Design आप क्रिएट कर सकते हैं। अगर चाहे तो आप इसको भी 3D जैसा कर सकते हैं। तो इसके लिए अभी क्या करता हूँ, अभी ये जो शैडो जैसा हमने बनाया था इसको क्या ऐसे लेके आप माउस राइट क्लिक करके लेफ्ट क्लिक छोड़ देना आप, तो इधर कॉपी बनता है। अभी इसको सिलेक्ट करते हुए अभी ई एन सी बोलता हूँ, तो देखो अभी ये दोनों सेंटर हो गया। देखो अभी ये भी क्या है, आपको ऐसा आर्क जैसा दिख रहा है। इस तरह क्या है, आप बहुत सारे Design आप बना सकते हैं। अभी इन सबको सिलेक्ट करके कंट्रोल जी बोलता हूँ। कंट्रोल जी बोलने से क्या हो गया, ये ग्रुप हो गया। ओके, ये आपको समझ में आ रहा है। अब इसको भी ऐसे सब सिलेक्ट कर लो, सिलेक्ट करके कंट्रोल जी बोलता हूँ तो देखो अभी ये ग्रुप हो गया, ये एक अलग हो गया। तो इसको थोड़ा जूम आउट कर लेता हूँ, इधर भी एक है, सो इसको भी इधर लेता हूँ लेके। अभी देखो इस तरह क्या है, बहुत सारे आप Design आप बना सकते हैं। ये आपको समझ में आ गया। अगर ये करते वक्त आपको कुछ डाउट्स वगैरह है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप लोगों का धन्यवाद।